दोस्तों हमारे पूर्वज चूने को विपिन रोगों से निजाद पाने के लिए उपयोग किया करते थे उस समय ग्रामिन छेत्रों के लोग साप या बिच्चु के काटने पर भी चूने को उस जगह पर लगाते थे जिस से आराम मिल जाता था, वही चूना आपके स्वास्त के लिए काफि फाइदे मन्द होता है चूने में बरपूर मात्रं में कैल्सियम पायजाता है जो आपके सरीर में कैल्सियम की कम्मी को पूरा करता है इसलिए आज हम आपको आपके अपनी चैनल Hair Tips and Discretion में बताएंगे चूनी के चमतकारी फायदे के बारे में जो आपके सेहत के लिए लावकारी हो सकते हैं अगर किसी पुरस के सुंक्राणों नहीं बनता उसको अगर गन्ने के रस के साथ चूना पिलाए जाए तो साल डेड़ साल में बरपूर चुक्राणों बनने लगेंगे जिन महिलाओ के सेरीर में अंडे नहीं बनते उन्हें भी इसका सेवन करना चाहिए जिन बच्चों की बुद्धी कम हैं ऐसे मतीमंद बच्चों के लिए सबसे अच्छी दवा है चूना जो बच्चे बुद्धी से गम है तिमाक देर से काम करता है देर में सोचते हैं हर चीज उनकी सुलो है उन सभी बच्चों को चुना खिलाने से वह अच्छे हो जाएंगे लड़क्यों को अपने माशिक धर्म में के समय अगर कुछ भी तकलीफ होती हो तो उसका सबसे अच्छी दवा है चूना मैनोपोस की सभी समश्याओं के लिए गेहू के दानी के बरावर चूना हर दिन खाना दाल में लस्य में नहीं तो पानी में गोल कर पीना चाहिए इससे ओस्ट्योपोरसिस होने की संभावना भी नहीं रहती जब कोई स्तरी गरवाश्यक में है तो चूना रोज खाना चाहिए क्योंकि गरवती महिला को सबसे ज़्यादा केल्सियम की जुरूरत होती है और चूना केल्सियम का सबसे बड़ा भंडार है गरवती महिलाओ को चूना खिलाना चाहिए एक कपनार का रस और चूना गेहु के दाने के वराबर यही मिलाने मिलाके रोज पिलाए नौ महिनी तक लगातार देने से मा और मा को बच्चे के जनुम के समे कोई तकलीफ नहीं होगे चूना गुठने के दर्द को ठीक करता है कमर का दर्द ठीक करता है कंधे का दर्द ठीक करता है एक खतरनाक बिमारी है Spondylitis जो चूने से ठीक होती है कई बार हमारे रीड की हड़ी में जो मनके होते हैं उनमें दूर इवट जाती है और गैप आ जाता है जिसे ये चूना ही ठीक करता है अगर मुह में ठंडा गरम पानी लगता है तो चूना खाने से बिल्कूल ठीक हो जाता है मुह में अगर चाले हो गए है तो चूने का पानी पीने से तुरंत ठीक हो जाता है शुक्रिया दोस्तों वीडियो देखने के लिए वीडियो को ज़दर ज़दर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें